नमस्कार मेरा नम ग्यानिक शुर है और आप देख रहú है Queens अब तक आप बिहार विदान सभा के उप्चुनाओ website दीजो को जान चुके हैं समस्ति पूर का नतिजा भी जान गये हैं समस्ति पूर लोग कुराने का अवसर नहीं दिया है कि जस्न मनाने का मौका नहीं दिया है उदासी है मातम है क्योंकि दोनों हारे हैं हां राम बिलाश पासबान अपनी जीत बरकरार रखे हैं जदियू को ऐसी वैसी हार नहीं मिली है उनकी दो सीटें सिम्री बक्तियारपूर और बिलहर राजद ने छीन ली है दरौंधा में भाजपा के बागी करंजीर सिंग उर्फ ब्यास सिंग चुनाओ जीते हैं जदियू हारा है सिमान ने संदेश दिया कि हमें दूसरा सहाबु दिन नहीं चाहिए देखिए अब कुछ लोग कहेंगे भाजपा के लोग भी कहेंगे कि दरौंधा में जीता तो उनका ही ब्यक्ति है करंजीर सिंग उर्फ ब्यास सिंग पुराने भाजपाई जरूर हैं लेकिन इस बात को भी याद रखिए कि भाजपा ने उन्हें एन चुनाओ के मौके पर जब उन्होंने अजैस सिंग के खिलाब बगाबत करी क्योंकि प्रामिस टूट रही थी तो दूद की मक्षी की तरह निकाल कर फेग दिया पार्टी से निकाल दिया अल्टिमेटम दिया कि साम तक बैठ जाईये नहीं तो छुट्टी लेकिन ब्यास सिंग मैदान से हटे नहीं डटे रहे और अजय सिंग को हरा दिया उस अजय सिंग को जो अपनी दबंग्यत के कारण जाने जाते हैं और उस अजय सिंग को जिसे दरौंधा में नितिश कुमार, शुसिल कुमार मोदी और राम बिलास पासमान जीत का माला पहना कराए थे तो देखिए उप चुनाओ के नतीजे यदि किसी को मुश्कुराने का मौका पदान कर रहा है या यूँ कहें कि किसी को संजीबनी बूटी मिल गई है तो वे हैं तेजस्वी यादब तेजस्वी यादब पटना में नहीं है जिस दिन चुनाओ परचार खत्म हुआ था 19 अक्तूबर को उसी दिन वे पटना से बाहर चले गए थे और आज जब जीत हुई है जदियू की हार हुई है तो तेजस्वी जहां हैं आकरामक हो गए हैं हला बोल हो गए हैं और कहा जा रहा है कि जब पटना आएंगे तो छाती चौरा कर आएंगे सीना चौरा कर पटना पहुंचेंगे कारकरताओं को संदेश दिया गया है कि पटना हवाई अड़े पर उनका स्वागत धोल नगारे के साथ हो तेजस्वी यादब के सामने भी चुनौतियां कई हैं देखिए इस बात में तो कोई शक्षुभा नहीं है कि बिहार में बिप्रक्ष की सबसे बड़ी पाटी आर जेडी ही है ठीक है धूप छाओं सहने की बरसा सहने की ताकत अभी मौजूदा नितत्त्यों में नहीं है लेकिन बिहार में जब चुनाओं होते हैं तो लराई इनी दोनों के बीच में एंडिये और महागटबंदन की बीच में बटी होती है तो तेजस्य यादब को अपने घर के भीतर का महाभारत भी समाप करना होगा लालू यादब को भी टै करना होगा कि आगे की रन नेती क्या होगी और घर का महाभारत कैसे खत्म होगा तेजस्य यादब क् तरह आम आदमी नहीं है वे लालू यादब की तरह गरीब गुरुबा के भी जीने बाले नहीं है हां लेकिन बिहार की राजिती करनी है और सचमुच में NBA को चुनौती देनी है तो आपको रफ तफ बनना होगा लोगों के सुख दुख में खरा होना होगा सिर्फ ट्यूटर स कि धूप में बरसा में आपको लोगों के साथ खरा होना है जो रत हो तो जेल भी जाना परेगा आप यदि पटना में बार हो भागे रहेंगे मुझपरपूर में इनसे फ्लाइटी सो भागे रहेंगे मुझपरपूर में सेल्टर होम कान का मामला हो भागे रहेंगे तो जन प्राजेए की आप यहां मत मान लीजिए की आपको हराय नहीं जा सकता है आप यह मत मान लीजिए की आपकी दादागी चलेगी मैं कल एक वीडियो देख रहा था जारकन में गुड़ा के सांसेर्थ हैं निसिकान दूबे वे जामतारा में कहीं एक जगा भाशन कर रहे है थे जारकन में भी चुनाओ होने है बिधान सबा के तो वे कह रहे है थे कि भाजपा मतलब NDA का टमंधन जिसे किसी को चाहे वो चोर हो डकैट हो लंगरा हो लुला हो कुछ भी हो जिसे टिकट डेदे का चुनाओ चीड जाएगा निसिकान दुबेजी भाजपा के सांसद महोदे देखिए ये मौके बार बार नहीं आते हैं जनता आपको पहचानती है और जब जनता पहचानती है और आप अपने बाइदे पूरा नहीं करते हैं तो जनता चोट देना भी जानती है देखे देश समझ रहा है ऐसा नहीं है कि देश नहीं समझ रहा है GDP की क्या इसती है आप MNP पर जो चुनाओ जीतने का नया फंडा है MNP, MNP को समझ ये MNP मतलब M से मोदी N से निशनलिज्म और P से पाकिस्तान इसके बूते आप एक दो दफे नारों से चुनाओ चीर सकते हैं लेकिन जब जनता की ठाली से रोटी गायव होती है बैंक दूबने लगते हैं बैंकों में रखा पैसा भी असुरक्षित दिखने लगता है तो जनता जाग जाती है और फिर जो नतीजे आते हैं आप हर्याना और महरास्त को लेकर कितने धिस्चिन थे लगा आथा बिलकुल क्लीन स्यूप है लेकिन क्या हुआ हर जगा लंगरी सरकार हर्याना में तो बिलकुल लंगरी सरकार महरास्त में भी आप से उस्वेना के शहरे रहेंगे आप देख लिए जो देश के हालात हैं अमित्सा को कल धन तेरस के दिन हर्याना के लिए बिधायक खरीदने होंगे तो देश किसी दूसरे चीश की खरीदानी में होगा पैसे भले कम है, मंदी है लेकिन देश कुछ भी खरीदेगा हर्याना में बिधायक खरीदे जाएंगे चाहे वो अमित्सा करीदे, चाहे कॉंग्रेस खरीदे तो बिहार के जो हालात हैं अब यदि हम महागतवन्दन की बात कर ले मैंने पहले ही कहा कि आज के उपचुनाओ के नतीजे नितिस कुमार और सुसील कुमार मोदी के लिए जटके जैसी स्थिती है, जो नतीजे आये है राम विलास पासपान जरूर मुस्कुराएंगे लेकिन तेजस्त्री आदव को संजीबनी बूटी मिली है उन्हें फिर से खरा होने का अफसर मिला है, मुझे पिछले दिनों एक नेता बता रहे थे, पाटी के बरिष्ट नेता बता रहे थे, कि तेजस्त्री आदव से मिलने के बाद ऐसा लगता है कि वे मान लिये है कि अब कुछ नहीं होने वाला है लेकिन आज जो उप्चनाव की नतीजे आए निश्चित तोर पर उनके भीतर प्रान बायू का संचार करेगा उनके भीतर नई उर्जा भरने का काम करेगा वो मुझे लगता है कि नई उमीदे लेकर पॉजिटिव एनरजी लेकर पटना लोटेंगे कल मिटिंग भी होनी है देखना है इस मिटिंग में तजस्तु यादब आते हैं कि नहीं आते हैं क्योंकि एक बात बड़ी फसी रहती है तजस्तु यादब के मूड को कोई नहीं जानता है ने लालोई यादब समझ पाते हैं ने रावी देभी समझ पाती है और इसकी बज़ग घर का महा भारत है अब यदि हम बात करें महा गटबंदन आज जीत मिली महा गटबंदन को बेलहर और सिमरी बक्तियारफुल में राज़त का उमिदबाज जीता है नाठ नगर में आखिरी में हार गया तो देखे महा गटबंदन में पांच पार्टियां सामिल है राज़त सबसे बड़ी पार्टी कॉंग्रेस दूसरी बड़ी पार्टी RLSP BIP और हम तो आज उपचुनाओ के नतीजे क्या कहते हैं राज़त का अपना आधार है यह बात सही है आज फिर से पर्मानित होता है लेकिन राज़त को कुनवे को जोड़ने की जुरत है और तेज़सुई आदब भी मानने लगे है रगुबन्स, पसाज, सिंग, सिवान, अंतिभारी जैसे नेता बार-बार कहते रहे है देखिए आप ऐसा नहीं है कि तेज़सुई आदब में बदलाव नहीं आया है तेज़सुई आदब ने पिछले दिनों पक्पुई आदब की भी परसंसा कर दी कि हाँ उन्होंने पड़ता में अच्छा काम किया तो खर, तो ये जो पांच पार्टियां हैं और आज जो उप्चुनाओ के नतीजें है तो कॉंग्रेस की दादागिरी भी नहीं चलने वाली है महागठबंदर के भी तर आज के उप्चुनाओ का नतीजा तो यही बताता है कैसे? देके समस्तिपूर में कॉंग्रेस बहुत कमजोरी से लरी अशोक राम बहुत उदासीन होकर लरे और मुझे लगता कि समस्तिपूर में लोजपा को जीतने का अफशर एक लाख दो हजार मतों से जीत हुई है यह अंतर कम हो सकता था लेकिन कॉंग्रेस जिस उदासीन्दा से लर रही थी वह चुनाओ बड़े अंतर से हारी एक लाख दो हजार मतों के अंतर से ठीक है यह दूसरी बात है कि मई में हुए संपन चुनाओ के मुकाबले यह अंतर कम है लेकिन यह बात भी है कि बोटिंग भी कम हुई थी लेकिन कॉंग्रेस की दादागिरी क्यों नहीं चलेगी मैं इसलिए कह रहा हूँ कि किसंगंज में कॉंग्रेस हार गई सिर्फ हारी नहीं तीसरे स्थान पर चले गई 2019 के लोकसभा के आम चुनाओ में बिहार में सिर्फ किसंगंज ही एक ऐसी सीथ थी जहां महागत वंदन में कॉंग्रेस को सफल दाम इली थी मुहम्मद जाबेद, डॉक्टर जाबेद सांसत बने थे और जब विधान सवा का उप्चुनाओ आया, तो कॉंग्रेस ने परिवारबाद की परंपरा का निर्भान करते हुए डॉक्टर जाबेद की जिद्ध पर उनकी बूरी मा को टिगड़े दिया और मैं उसी बात को बार बार कहता हूँ कि लोग की नब्ज पकैने की बात नहीं समझी जाती है तो किसंगज में जो अल्प संख्यक है किसंगज आपको पता है अकलियत अल्प संख्यक मुसल्मानों की आबादी अधिक है उन्हें लगा कि घर घर में ही सब कुसे बटेगा यह बात ठीक नहीं है और इस कारण ही वहां ओवैसी की पार्टी जिसकी बिहार में धमा के दार इंट्री हो गई बिहार विधान सभा में अब उनका विधायक होगा ए आई एम आई एम का उम्मिदबार चुनाओ जीट गया कमरूल होदा और श्यूटी सिंग भाजपा की उमीदबार जिनें उमीद थी कि वे ए आई एम आई एम और कॉंग्रेस की लराई में चुनाओ जीट जाएंगी वो चुनाओ हर गई तो देखिए उब्रैसी की पार्टी सिर्फ किसंगंज नहीं जीती है कॉंग्रेस को भी एक संदेशा गया है कि आप यह मत समझ लीजिए कि मुशलमानों की बोर्ट सिर्फ आपके लिए है यदि आप नाइंसाफी करेंगे बैमानी करेंगे टिक्टो के बठबारे में परिबारबाद करेंगे तो उनके पास भी बिकल्प है या किसंगंज ने संदेश दे दिया है अब देखिए नाथ नगर की हम बात करते हैं नाथ नगर में करीब 5100 मतों के अंतर से राज़त की 85 रविया खातून चुनाव हार गई और जदियों के लक्षमी कांत मंदल ना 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 करते चुनाव जीत गए देखिए यहां महागतबंदन में तक्रार था जीता नाम मांजी मतलब हम पार्टी ने उमिद्बार का ऐलान पहले से कर रखा था लेकिन तेज़स्त्री यादब जानते थे नास नगर की जमीन को यह यूं कहें कि लालू यादब जानते थे लेकिन जीता नाम मांजी अरे परे थे खैर उनके अरने से कुछ नहीं हुआ महागतबंदन में तक्रार हुआ और यहां राज़त भी लर गया हम भी लर गया तो देखिए जो चुनाव का उप चुनाव का नतीज़ा आया है नास नगर का वह यह बताता है कि जीता नाम समझ कर हुए नुकसान किसका पहुचा रहे हैं आप जो नतीज़ा है मातर उन्हें नाथ नगर में 6315 मत मिले उनके उमिद्वार अजयराय को तो क्या यह बात प्रमानित नहीं करता है कि जीता नाम मांजी को बिंदगरा का बैगन नहीं बनना चाहिए अपनी सक्ति अपनी टाकत को केंडित करना चाहिए और महागतबंदन में कोई रोड़ा इस तरीके से नहीं अटकाना चाहिए कि सीटे हालने के लिए ही लरें हाँ जहां जीतने की सम्हामना है वहाँ जरूर लर लेकिन जबर या तनातनी महागतबंदन के लिहास से ठीक नहीं है तो यह बात ला लेस्पी उपेंदर कुछ बहा की देखे इस पूरी किचकिस से वे दूर रहे उन्होंने पहले ही टैकर लिया था कि जहां जहां उप चुनाव हो रहे हैं वहां उनकी जमीन नहीं इसलिए वे चुनाव नहीं लड़े तो इस किचकिस से दूर रहे इसलिए 2020 में वे अपनी दा स्वाकत्पंदन में वह अलग किस्म की तनातनी थे आपको याद होगा कि 2019 के लोग सभा के आम चुनाओं में तेजस्ट्री यादब ने बियाईपी को तीन लोग सभा सीते थी मुझपपरपूर मधुबनी और खगरिया खगरिया से बियाईपी पार्टी के मुख्या मुकेश यादब को हरा कर तो मुकेश सहनी को यह लगा कि यह सीत उन्हें लड़ना चाहिए क्योंकि इस लोग सभा सीत से उन्होंने चुनाओं लड़ा था और हरे थे तेजस्ट्री यादब इस बात के लिए तयार नहीं हुए क्योंकि उन्हें पता था कि सिम्री बक्तियात्वों क का जो समीकरन है वह समीकरन मुसल्मान और यादवों का है जदि उन्हें अजय कुमार यादब दिनेश चंद्र यादब के हनुमान कहे जाने वाले को पत्यासी बनाया तो राज़त ने जफर इमाम को पत्यासी बनाया लेकिन मुकेश रहनी माने नहीं मुकेश रहनी जो निसा प्रापूर से चुनाओ जरूर जीट गए राज़त के टिकट पर जदिव हार गया दिने संद्र यादब का किला थ्वस्त हो गया लेकिन मुकेश रहनी पचीस हज्जार बोट ले आए अकेले बूते अकेले दम पर और वह भी तजस्त्र यादब को चुनाओती दे कर तो इसक कि मुझे नकाल नहीं सकते हैं मेरी ताकत है तो यह सिम्री बक्तियार्पूर का अब मुकेश रहनी की आगे की रन्निती क्या होती है क्योंकि वो दोनों एंडिये और महागतबंदन दोनों के नजरिये में आ गये हैं दोनों की द्रिष्टी में आ गये हैं सिम्री बक्तियार बोट लगए क्योंकि यह जदियू भी बिस्लेशन करेगा कि मुके सहनी सिम्री बक्तापु में बोट किसका काट ले गए क्या आती पिछरों का बोट काट ले गए जिस पर एकाधिकार नितिसकुमार का हुआ कता था तो यह सारी स्थीतियां प्रिश्थितियां बनती हुई द ज़स्षियादव किस तरीके से सीना तान कराते हैं किस तरीके से नई सांसे भर कराते हैं किस तरीके से नई पॉजिटिव एनरजिय लेकर आते हैं क्योंकि यह उपचनाओ जिसका नतीज़ा आ जाया है उसमें यह तो साबित कर दिया कि NDA आप पराज़े यह नहीं है आप यह नतीजा इसलिए भी महत्पुन है क्योंकि चुनाओं के दरम्यान ही अमिर्च सा ने कह दिया था कि 2020 में नितिस कुमारी बिहार में NDA का चेहरा होंगे कोई confusion नहीं रहेगा गिरीराज सिंग जैसे लोग, सचिदानन राय, सिपी ठाकूर, संजय पास्वांग जैसे लोग की बोलती बंद हो गई, क्योंकि हम इचा नहीं कह दिया कि उनका नितित्व बना रहेगा लेकिन इस नितित्व को भी आच्चुनोती मिली है और इन्हें भी समझ में आ गया है इसलिए जदियों ने कहना शुरू किया है कि हम मन्थन करेंगे हार क्यों मिली आखिर क्यों हार गए नितित्व कुमार आखिर क्यों हार गई बीजेपी यह महत्वपुर्ण बात है तो बिहार की इदायदिती आगे किस कर्वत में जाती है हम इसका ध्यान रखेंगे, आपको बताते रहेंगे आप बने रहें लाइक सिटिज के साथ यह अब तक आपने हमारी यूटूब चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लिजिए धन्यवाद